Hello everyone, welcome to the study concept Madhya Pradesh current affairs की सीरीज में आपका फिर से स्वागत है। मैं फिर से Madhya Pradesh Current Affairs को शुरू करने जा रहा हूं और इसका ये पहला वीडियो मैं आज आपके सामने लेके आया हूं, जिसमें कि मैंने वो सभी इंपॉर्टेंट current affairs कवर किए हैं जो कि मध्य प्रदेश की घटनाओं से जुड़े हुए हैं। मध्य प्रदेश शासन, मध्य प्रदेश में जो भी इवेंट्स हुई हैं वो सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स और सारे इंपॉर्टेंट current affairs मैंने इस नई सीरीज में लेके आया हूं, जो कि दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह, दो हज़ार उन्नीस और 2020 में जो भी इम्पोर्टेंट घटनाएं घटी उन सभी के बारे में जानकारी इस current affairs की सीरीज में आपको मिलने वाली है। तो इस current affairs सीरीज को आप पूरा जरूर देखें। ये इसका पहला वीडियो है जिसमें कि मैंने इम्पोर्टेंट फैक्ट्स की शुरुआत की है और ये सभी मध्य प्रदेश के जितने भी एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो mppsc, mpsi, constable, patwari, jail प्रहरी या अन्य vyapam के एग्जाम्स में की current affairs पूछा जाता है, उन सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीरीज है। वीडियो को अंत तक देखें, ये पहला भाग है। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक और वीडियो को शेयर भी करें, जिससे कि अन्य स्टूडेंट जो कि इन सभी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो भी इस वीडियो को अंत तक देख पाएँ। लगातार सीरीज से बने रहने के लिए आप मेरा चैनल स्टडी कॉन्सेप्ट सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस समय पे मिलेंगे और लगातार इस current affairs सीरीज से जुड़े रहेंगे। तो चलिए शुरू करता हूं ये पहला पार्ट current affairs का, जो कि मध्य प्रदेश के current affairs पर पूरा का पूरा आधारित है। चलिए शुरू करते हैं। ये सभी मैंने पॉइंट्स की तरह लिए हैं और आपको उसी तरीके से इसको याद भी करना है, ठीक है ना। जो मध्य प्रदेश के पहले, इससे पहले के राज्यपाल थे श्री लालजी टंडन, जिनका कि अभी देहांत हो गया, जो कि 21 जुलाई 2020 को इनका देहांत हुआ। और ये जो अभी करंट की राज्यपाल हैं, जो कि संयुक्त रूप से राज, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की राज्यपाल हैं, उससे पहले थे ये लालजी टंडन। उन्होंने नगर पालिका विधि संशोधन पारित किया था 2019 में, जो अनुमोदित किया था। और इस अध्यादेश में नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम के जो प्रमुख हैं उनका निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से सदस्यों द्वारा किए जाने का प्रावधान है, ये अनुमोदित किया था इन्होंने। अगला जो पॉइंट है वो है अलीराजपुर जिले से जुड़ा हुआ। अलीराजपुर जिले को अभी रेल लाइन से जोड़ा गया, ठीक है। इससे पहले रेल लाइन से ये नहीं जुड़ा था। और मध्य प्रदेश के ये आदिवासी बहुल क्षेत्र है अलीराजपुर, जैसे कि आपको जानकारी, सबसे ज्यादा अगर कहीं पे आदिवासी रहते हैं, मतलब जो एसटी हैं, शेड्यूल ट्राइब रहते हैं, वो अलीराजपुर में ही रहते हैं, ठीक है ना। तो उन्हीं को उसको 30 अक्टूबर 2019 को ये सौगात मिली। ये ध्यान रखिएगा, ये जो इंपॉर्टेंट है, इसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। अलीराजपुर को ये जो ट्रेन मिली ये कब मिली? ये मिली 30 अक्टूबर 2019 को, ठीक है ना। और इस रेल लाइन का शिलान्यास कब किया गया था? अट्ठाईस फरव आठ फरवरी 2008 को इसका शिलान्यास किया गया था। उसके बाद में इसमें पूरा का पूरा ये कार्य प्रारंभ हुआ और 30 अक्टूबर 2019 को अलीराजपुर से ये लाइन जोड़ी गई और अलीराजपुर में ये ट्रेन की सौगात मिली, ठीक है ना। अगला जो पॉइंट है, मध्य प्रदेश स्थापना दिवस 1 नवंबर 2019 को जो मनाया गया, किस रूप में मनाया गया? ये गोंड जनजाति कला वर्ष के रूप में ये मनाया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट है यही पॉइंट्स, क्योंकि इससे पहले एग्जाम्स नहीं हुए हैं, इसलिए current affairs में जो पुरानी जुड़ी हुई घटना है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यही क्वेश्चंस बनेंगे, इसलिए इसको आपको इसी तरीके से याद रखना है, ठीक है। चाहे वो Madhya Pradesh mppsc हो, मध्य प्रदेश एसआई हो या फिर कांस्टेबल का पेपर, यही current affairs हैं जो कि आने वाले समय में आने वाले हैं। क्योंकि इस बीच में जो कोरोना, कोरोना पैंडेमिक हुआ तो उस बीच में जो भी आ, सरकार ने कार्य किए उन कार्यों की सही तरीके से विवेचना नहीं की जा सकती, इसलिए पुराने जो current affairs हैं वो उतने ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं इन एग्जाम्स के लिए जो कि अभी के हैं, इसलिए इन सभी को आपको बार-बार इसी तरीके से याद करना है। अगला जो इंपॉर्टेंट current affairs है वो है I I M Indore के लिए। आई I am Indore को टॉप 100 में शामिल किया गया। कब किया गया था ये? ये उनतीस अक्टूबर 2019 को विश्व के बिजनेस स्कूल से संबंधित जो एफटी रैंकिंग जारी हुई, यानी कि फाइनेंशियल टाइम में जो रैंकिंग जारी हुई, उसमें आई I am Indore के को टॉप 100 में जगह मिली। और इसी के साथ में आई I am Calcutta, Ahmedabad, Bengaluru और उदयपुर को भी टॉप 100 में जगह मिली। और अगला जो पॉइंट है वो है मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क 2019 में आईआईटी इंदौर को मैनेजमेंट प्रबंधन श्रेणी में पांचवा स्थान हासिल हुआ, ठीक है ना। इसमें school of planning and architecture Bhopal को आर्किटेक्चर जो कि वास्तुकला से संबंधित है, इसमें इसको छठवां स्थान प्राप्त हुआ। किसको? स्कूल ऑफ प्लानिंग, इसको हाईलाइट करता हूं मैं, ठीक है ना, ये बहुत जरूरी है सारे पॉइंट्स, ठीक है ना। किसको मिला ये छठवां स्थान? School of planning and architecture Bhopal को। इसमें जो वास्तुकला से जुड़ा हुआ है उसको छठवां स्थान प्राप्त हुआ, जो कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा ये रैंकिंग फ्रेमवर्क 2019 जारी किया गया, ठीक है। अगला current affairs है नीति आयोग द्वारा जारी स्कूल एजुकेशनल क्वालिटी इंडेक्स में 2019 में 20 बड़े राज्यों को शामिल किया, उसमें मध्य प्रदेश का 15वां स्थान मिला और इसमें जो पहला स्थान मिला वो केरल को मिला और अंतिम 20वां स्थान यूपी को मिला। किसमें? स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स 2019 में मध्य प्रदेश का 15वां स्थान हुआ, ठीक है ना। और उसके बाद में पहला स्थान जो मिला वो मिला केरल को और 20वां स्थान यूपी को मिला। इसी तरीके से अगला जो current affairs है, नीति आयोग द्वारा जारी पहले इंडेक्स पहला इंडिया इंडेक्स 2019 में बड़े राज्यों में मध्य प्रदेश को 14 स्थान प्राप्त हुआ और इसमें पहला स्थान प्राप्त हुआ कर्नाटका को और अंतिम सत्रहवां स्थान प्राप्त हुआ झारखंड को। अगला जो current affairs है वो राष्ट्रीय उद्यानों से जुड़ा हुआ है। राष्ट्रीय उद्यान को के प्रभावी प्रबंधन में मध्य प्रदेश का स्थान शीर्ष स्थान रहा, ठीक है ना। जैसे कि आपको मालूम है 2019 में मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट का दर्जा प्राप्त हुआ, ठीक है। तो मध्य प्रदेश अभी इस समय टाइगर स्टेट के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो भारत सरकार द्वारा जारी टाइगर रिजर्व के प्रबंधन में की प्र, की प्रभावशीलता मूल्यांकन रिपोर्ट जो जारी की गई, जो कि 2018 की, इसमें मध्य प्रदेश को शीर्ष शीर्ष स्थान यानी कि नंबर वन पर रखा गया, ठीक है ना। इस रिपोर्ट में मध्य प्रदेश का जो पेंच टाइगर रिजर्व है ने देश को में सर्वोच्च रैंक हासिल की, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। जो मूल्यांकन रिपोर्ट हुई उसमें पेंच टाइगर रिजर्व ने देश में सर्वोच्च रैंकिंग हासिल की और इसकी प्रबंधन रिपोर्ट में इसको सर्वोच्च माना गया, ठीक है। और इसी के साथ में कान्हा टाइगर रिजर्व एक अनूठी प्रबंधन रणनीतियों को अपनाया गया इसने, ठीक है ना, कान्हा ने भी अपनाया। और पन्ना टाइगर रिजर्व के में आबादी बढ़ाने में विश्व में पूरा ध्यान आकर्षित किया, ठीक है ना, क्योंकि इस तरीके से बाघों की आबादी पन्ना टाइगर रिजर्व में बढ़ी, ठीक है ना, क्योंकि ये शून्य से शुरू होकर, ठीक है ना, इसमें वयस्क और शावक मिलाकर बावन बाघ हैं। ये भारत के वन्य जीव संरक्षण इतिहास में एक अनूठा उदाहरण रहा, ठीक है ना। कान्हा पेंच वन्य जीव विचरण कॉरिडोर, ठीक है ना, भारत का एक ऐसा कॉरिडोर, भारत का ये पहला ऐसा कॉरिडोर है जिसमें कि ये सब प्रबंधन श्रेणी में उत्कृष्टता इन्होंने हासिल की है। अगला current affairs है बाल कोर्ट से, ठीक है ना, जो कि मध्य प्रदेश का पहला चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट अभी हाल ही में खुला, कहाँ पर? उज्जैन में स्थापित हुआ है ये। उज्जैन के जिले में ये सत्र न्यायालय परिसर में बने हुए इस न्यायालय का लोकार्पण हुआ। कब हुआ? जून 2019 को, ठीक है। ये मध्य प्रदेश का पहला चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट बना हुआ है, बाल हितैषी न्यायालय, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बन सकता है। मध्य प्रदेश का पहला चाइल्ड फ्रेंडली जो कोर्ट है वो उज्जैन में स्थापित किया गया, ठीक है ना। कब किया गया? जून 2019 में। अच्छा, इस कोर्ट में, ठीक है ना, किशोर न्यायालय अधिक अधिवक्ता के तहत देश का देश के सभी न्यायालयों में जो चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट है वो स्थापित किए जाने हैं, यानी कि इसी तरीके से और भी जो चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट है वो पूरे देश में स्थापित किए जाएंगे। अगला जो current affairs है वो है मध्य प्रदेश की राजनीति से जुड़ा हुआ। थावरचंद गहलोत जो कि राज्यसभा सदस्य हैं और सत्ता पक्ष के ये नेता हैं, ठीक है ना। इन्होंने ये जिम्मेदारी जून 2019 में अरुण जेटली के स्थान पर इनको दी गई थी। थावरचंद गहलोत मध्य प्रदेश में 2018 में राज्यसभा सदस्य रहे। उसके बाद में मोदी सरकार की सामाजिक न्याय एवं सशक्तिकरण मंत्रालय की जिम्मेदारी ये संभाल रहे हैं। और इनका जो जन्म हुआ था वो 18 मई 1948 में मध्य प्रदेश के जो जिला है उज्जैन उसके नागदा तहसील में हुआ था। आगे बढ़ने से पहले अब मैं आपको बताना चाहता हूँ Unacademy के ऐप के बारे में। Unacademy एजुकेशनल ऐप जो कि इंडिया का नंबर वन एजुकेशनल ऐप है, जिसपे कि आप अब पढ़ाई कर सकते हैं CLATs की। CLATs का जो एग्जाम होता है उसकी वो भी फ्री में। डेली लाइव classes यहाँ पे आपको फ्री में मिलेंगी, साथ ही साथ में आपको मिलेंगे प्रैक्टिस एवं रिवीजन भी मिलेगा और इससे आप घर बैठे कहीं से भी और कैसे भी पढ़ाई कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता है कि CLAT की जो डेट है वो आउट हो चुकी है। CLAT का एग्जाम 13 जून को कंडक्ट किया जा रहा है। आइए अब समझते हैं फ्री प्लान के बारे में। Unacademy पर फ्री प्लान पर आप पाएंगे how to the best revision, ठीक है ना, किस तरीके से यहाँ पर बेस्ट रिवीजन हो सकता है। साथ में get any specific doubt resolve, यानी कि जो भी आपके पास में डाउट है उसका आप ही आप यहाँ पर सॉल्यूशन मिलेगा। इसके लिए करना क्या होगा आपको, सबसे पहले तो आपको जो भी सब्जेक्ट है वो चुनिए, find the find a subject और डिफिकल्ट टॉपिक, जो भी टॉपिक है आपके पास में वो भी आपको चुनने का पूरा मौका इसमें मिलने वाला है। यहाँ पे आपको मिलेंगी 1000 से ज्यादा free live classes every day. Unacademy का जो प्लेटफॉर्म है उसमें आपको 1000 से ज्यादा फ्री लाइव classes मिलने वाली है। साथ ही साथ में यहाँ पे आप प्रैक्टिस के लिए भी ज्वाइन कर सकते हैं, लॉगिन कीजिए आप और प्रैक्टिस के लिए भी जो भी प्रैक्टिस सेट है वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। इसमें आप CLAT ही नहीं, CLAT के अलावा जो भी classes से related all the subjects of the other law entrance exams, मतलब आप CLAT के अलावा जो भी लॉ के एग्जाम्स होते हैं उनकी भी यहाँ पर आप तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मिलेंगे 50 से ज्यादा स्ट्रेटेजी सेशन और एग्जाम प्रिपरेशन सेशन, जो कि हर रोज आपको Unacademy प्रोवाइड कराएगा। और मिलेगा आपको all the educators will teach on the platform live with the live comment from the learners. Learner इसमें लाइव कमेंट भी कर सकते हैं। Apart from these live session you have to pool of recorded session as well as that you can revisit any time throughout the year, यानी कि कभी भी आप पर्टिकुलर जो भी classes हैं उसको आप रिविजिट भी कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता कि आप कंट्री के किस कोने से हैं, कहाँ पर आप निवास करते हैं, कहीं पे भी आप रहें, कहीं से भी आप पूरे एंजॉयमेंट के साथ में और पूरे फुल पैशन के साथ में Unacademy के साथ में जुड़ सकते हैं और वहां से पढ़ाई कर सकते हैं CLAT की पूरी, और साथ में अदर्स जो भी लॉ के एग्जाम होते हैं उसकी भी पढ़ाई आप यहाँ से पूरी कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा फ्री प्लान के लिए, मेरा जो कोड है HAARDYALKUSHWAHA, जो कि रेड लेटर से आपके सामने लिखा हुआ है कैपिटल में, उसको अनलॉक करने के लिए वो referral code यूज करना पड़ेगा और उसके बाद में आपका फ्री प्लान अनलॉक हो जाएगा। अगर आपको फ्री classes अच्छी लगती हैं then उसके बाद में आप चाहते हैं कि हम सब्सक्रिप्शन भी परचेज करें तो you can also purchase the subscription. उसके लिए भी आपको मेरा जो referral code है HAARDYALKUSHWAHA, वही कैपिटल लेटर में आपको यूज करना पड़ेगा। Then उसके बाद में आपको उससे सीधा 10% का डिस्काउंट मिलेगा फीस में।
इसके अलावा आपको जो फ्री मॉक टेस्ट है, इसके अलावा आपको यूलेट की भी तैयारी यहाँ से करने को मिलेगी, जो कि आपको हर सैटरडे 11 बजे से फ्री ऑफ कॉस्ट करने का मौका मिलेगा। और इसमें आपको मिल रहा है साथ ही साथ में एक अमेजिंग टेस्ट, ठीक है ना। उस टेस्ट में आप पार्टिसिपेट कीजिए, देन उसके तुरंत बाद ही आपको इसका रिजल्ट मिलेगा और उसके साथ में आपको इसमें अमेजिंग प्राइजेस की भी यहाँ पर पूरी की पूरी तैयारी की गई है। और इसके साथ में आपको ठीक 3 बजे सेम डे उसी का पूरा डिटेल्ड एनालिसिस भी उस पर्टिकुलर टेस्ट का दिया जाएगा। आपको फ्री प्लान अनलॉक करने के लिए करना क्या होगा, सबसे पहले तो आपको Unacademy का जो लर्निंग ऐप है उसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद में पर्टिकुलर CLAT को सिलेक्ट करना है। CLAT को सिलेक्ट करने के बाद में फिर मेरा जो referral code है HAARDYALKUSHWAHA, जो कि कैपिटल लेटर में आपके सामने लिखा हुआ है, उसको आपको एंटर करना है और अनलॉक बटन दबाना है। जैसे आप अनलॉक बटन दबाएंगे आपकी CLAT की क्लास जो कि फ्री प्लान है वो अनलॉक हो जाएंगी। तो फिर किस बात की देरी है, डाउनलोड कीजिए Unacademy का लर्निंग ऐप और क्रैक कीजिए CLAT का एग्जाम। Let's crack it. अगला जो current affairs जुड़ा हुआ है वो Madhya Pradesh के जो नगर निगम के चुनाव, निकाय चुनाव होते हैं उसमें जो पार्षद के प्रत्याशी होते हैं उससे जो पार्षद के प्रत्याशी हैं उनके चुनाव की खर्च की सीमा अब तय कर दी गई है, ठीक है ना। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के निर्देश के बाद में राज्य निर्वाचन आयोग ने तय की इनकी खर्च की सीमा। इसमें नगर पालिका निगम में 10 लाख से अधिक की आबादी पर 8,75,000 रुपए ही खर्च हो पाएंगे और 10 लाख से कम की आबादी पर 3,75,000 ही आ, अब प्रत्याशी खत्म कर पाएंगे। इसी तरीके से नगर पालिका जो परिषद है इसमें 1 लाख से अधिक की आबादी पर 2.5 लाख रुपए से ज्यादा का खर्चा शो नहीं कर सकते हैं प्रत्याशी। इसी तरीके से 50,000 से 1 लाख की आबादी पर 1.5 लाख तक का ही खर्चा प्रत्याशी अपने कैंपेनिंग में कर सकते हैं और 50,000 से कम की आबादी पर 1 लाख रुपए। इसी तरीके से नगर परिषद का जो चुनाव होता है उसमें 75,000 से अधिक का खर्चा प्रत्याशी अपनी कैंपेनिंग पर नहीं कर सकते हैं। अगला जो current affairs है, केंद्रीय मंत्री परिषद में Madhya Pradesh के जो लोकसभा और राज्यसभा सदस्य हैं वो कौन-कौन है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चंस बनते हैं। तो केंद्रीय परिषद में Madhya Pradesh के 5 संसद शामिल किए गए हैं। इसमें 4 की लिस्ट मेरे सामने यहाँ पर पड़ी हुई है। पहले नरेंद्र सिंह तोमर जो कि मुरैना सीट से हैं, इनको केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज एवं स्वच्छता मिशन इनको दिया गया। दूसरा है फग्गन सिंह कुलस्ते जो मंडला से हैं, ये इस्पात राज्य मंत्री बने हैं। इसी तरीके से थावरचंद गहलोत जो कि मैंने इससे पहले आपको बता दिया, ये राज्यसभा सदस्य हैं और Madhya Pradesh के उज्जैन नागदा से हैं, ठीक है ना। तो इनको केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री की पद का जिम्मा दिया गया। इसी तरीके से धर्मेंद्र प्रधान जो कि राज्यसभा सदस्य हैं, केंद्रीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय एवं इस्पात मंत्री का विभाग इनको सौंपा गया है, ठीक है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाले लिस्ट, क्योंकि ये क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसको आपको इसी तरीके से रट लेना है। ये current affairs का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है।
अगला जो current affairs है वो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इंदौर से जुड़ा हुआ है। इसमें देवी अहिल्या अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इंदौर, इनको राष्ट्रीय टूरिज्म अवार्ड मिला है, ठीक है ना। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए इस एयरपोर्ट को केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय ने नेशनल टूरिज्म अवार्ड सत्रह अठारह से के लिए इनको चुना गया। अगला जो है वो है मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना एवं मुख्यमंत्री निकाह योजना के अंतर्गत 2018, 18 दिसंबर 2018 को जो प्रोत्साहन राशि पच्चीस हजार रुपये थी उसको बढ़ाकर इक्यावन हजार रुपये कर दिया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसको याद कर लीजिएगा। जो कन्या विवाह योजना है और निकाह योजना, इन दोनों में ही अठारह दो हजार अठारह को सरकार ने ये प्रोत्साहन राशि पच्चीस हजार से बढ़ाकर इक्यावन हजार रुपये कर दी गई। इसी तरीके से मुख्यमंत्री कन्या अभिभावक योजना, इसमें जो 1 अप्रैल 2013 को ये योजना प्रारंभ हुई थी, तो इसके तहत 1 अप्रैल 2019 से ये जो वो है, इसमें जो राशि दी जाती थी वो छह सौ रुपये प्रति माह कर दी गई है। अगली जो है वो है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना। ये कब लागू हुई थी? ये हुई थी 1 अप्रैल 2009 को, ठीक है ना। इसके तहत 40 वर्ष से लेके उन्यासी वर्ष तक की जो आयु की जो विधवाएं हैं उनको तीन हजार रुपये प्रति माह पेंशन दी जा रही थी और अब 1 अप्रैल 2019 से इसे बढ़ाकर डबल कर दिया गया, यानी कि 3000 से सीधे 6000 रुपये कर दिया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बन सकता है, तो इसको भी आपको ऐसे ही याद करना है। तो ये था current affairs का एक छोटा सा हिस्सा जो कि हमने पहले पार्ट में लिया। इसके बाद में सेकंड पार्ट भी आएगा, थर्ड पार्ट भी आएगा, फोर्थ पार्ट भी आएगा। तो लगातार मेरी इस सीरीज को current Madhya Pradesh current affairs को आप देखते रहें और बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये अभी आने वाले एग्जाम्स में, जो कि कांस्टेबल का एग्जाम होने वाला है और mppsc का भी एग्जाम होने वाला है, साथ में mpsi का भी नोटिफिकेशन निकलने वाला है। तो उन सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। तो लगातार मेरे इस मध्य प्रदेश के current affairs से जुड़े रहिए और लेटेस्ट current affairs देखते रहिए और मेरे स्टडी concept चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आप Madhya Pradesh Current Affairs की सारी वीडियोस देख पाएंगे। तो इसी के साथ मैं अपना ये वीडियो समाप्त करता हूँ। अगला वीडियो आपको फिर कल मिलेगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।